वैसे हमने कल काफी बातचीत की आपस में। अब हम इक्विलिब्रियम का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं बच्चे, IONIC EQUILIBRIUM। ये किसने धमाका कर दिया भाई? ओ ओ ये क्या हो गया? अर्थक्वेक का क्या किया कोई? ये पक्का साक्षी थी नहीं तो फिर ये अर्थक्वेक कौन लेकर आया? हाँ जी बच्चे, IONIC EQUILIBRIUM ध्यान से सुनना, बहुत अच्छा चैप्टर है। एक एक लाइन को तसल्ली से सुनते रहना, कोई डाउट हो बीच में रोक लेना, क्लियर है? और ये कंप्लीट नहीं आ रहा, क्लियर? कोशिश करेंगे सोल्ट हाइड्रोलाइसिस तक इसको लेकर चले। हम्म, सुनो तो IONIC EQUILIBRIUM बच्चे सुनो, जब भी कभी आयंस इन्वॉल्व हो इन इक्विलिब्रियम, क्लियर? जब भी आपके पास इक्विलिब्रियम के अंदर किसका इन्वॉल्वमेंट हो जाए, आयंस का, ठीक है जी, इन्वॉल्वमेंट ऑफ द आयंस हो जाए, जैसे स्टेट हो गई तो फिजिकल इक्विलिब्रियम, केमिकल्स हो गए तो केमिकल इक्विलिब्रियम, और आयंस हो गए तो आपने उसका नाम क्या कर दिया है, that is known as the IONIC EQUILIBRIUM। ये पहली बात हो गई है, ओके। जैसे IONIC EQUILIBRIUM पढ़ने लगो, इमीडिएटली तुम लोगों को कंडक्टेंस के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, कंडक्टेंस, क्लियर? तो आपके पास इलेक्ट्रोलाइट, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, क्लियर ना, और इलेक्ट्रोलाइट के अंदर भी weak and then strong, okay. तो आप कंडक्टेंस बेसिस पे, आप लोग कंडक्टेंस बेसिस पे, कंडक्टेंस बेसिस पे क्लासिफिकेशन कर पा रहे हो कंपाउंड्स का, ओके। एक तो हो गया इलेक्ट्रोलाइट, एक हो गया आपके पास नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है जी। इलेक्ट्रोलाइट मतलब जो करंट कंडक्ट करे, जिसमें फ्लो हो जाए, जिसमें करंट पास हो जाए, क्लियर है। और नॉन मतलब क्या हो गया है, जिसके अंदर करंट फ्लो नहीं हो रहा, ओके। सिंपल सी बात है, कोई बहुत ज्यादा हैवी काम नहीं कर रहे। अब इलेक्ट्रोलाइट की भी दो कैटेगरी बांट दी है बच्चे, वीक और दूसरा आपके पास कौन आ गया, स्ट्रोंग। वीक से मतलब क्या हुआ, जिसका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, जिसका degree of ionization very less than 1 हो, और स्ट्रोंग वो हो गया जिसका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन अप्रोक्सीमेट 1 हो। और जो बच्चे नॉन इलेक्ट्रोलाइट है ना, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, इनके अंदर अल्फा क्या चलेगा, zero, no ionization, no ionization, जिसके अंदर कोई आयोनाइजेशन की, डिसोसिएशन की पॉसिबिलिटीज ना हो। अगर आप मेरी बात को प्रॉपरली समझ पा रहे हो तो वीक की कैटेगरी में कौन आ रहा है, वीक एसिड, मतलब जितने भी ऑर्गेनिक एसिड्स हैं, दो चार याद कर लो, बहुत काम आएँगे। ऑर्गेनिक एसिड जैसे फॉर्मिक एसिड हो गया बच्चे, क्लियर, एसिटिक एसिड हो गया, ठीक है जी, हाइड्रोजन साइनाइड हो गया, कार्बोनिक एसिड हो गया जिससे सॉफ्ट ड्रिंक्स बनते हैं, जिसको आप पेप्सी कोक वगैरह बोलते हो, क्लियर। ये सब वीक की कैटेगरी में, ये एसिड्स हैं। इसके अलावा वीक बेस जैसे अमोनिया हो गया, जिसको आप एक्वा सॉल्यूशन में NH4OH लिख देते हो, क्लियर है। तो इस ऐसी ढेरों कैटेगरीज हैं। स्ट्रॉन्ग जिनका अल्फा अप्रोक्सीमेट वन हो, स्ट्रॉन्ग जिनका अल्फा अप्रोक्सीमेट वन हो, इसकी कैटेगरीज में आप एग्जांपल डालो तो HCl बेस्ट एग्जांपल है, H2SO4 बेस्ट एग्जांपल है, हम्म, HClO4 बेस्ट एग्जांपल है, ओके, HNO3 अच्छा एग्जांपल है। ये सब स्ट्रॉन्ग की कैटेगरी में जा रहे हैं। और फर्स्ट ए के हाइड्रोक्साइड्स, एस ब्लॉक एलिमेंट जब भी आप पढ़ोगे, फर्स्ट ए के हाइड्रोक्साइड्स, फर्स्ट ए के हाइड्रोक्साइड सिर्फ लिथियम विथियम को छोड़ दें अगर, तो ये कोई अच्छा बेस नहीं है। और वैसे आपको पता होएगा when we move from top to bottom, जब भी हम किसी ग्रुप में टॉप से बॉटम बढ़ेंगे हाइड्रोक्साइड के लेवल पे, फर्स्ट ए मतलब, या फिर किसी और ग्रुप में, तो बेसिसिटी बढ़ेगी बच्चे, बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा। अच्छा जी, नॉन इलेक्ट्रोलाइट में ग्लास भी है, वुड भी है, प्लास्टिक भी है, इन्होंने कोई भी करंट कंडक्ट नहीं करना है। तो ये हमारे पास IONIC EQUILIBRIUM का पहला पेज है, और इसमें कोई डाउट आ रहा हो तो इमीडिएटली डिस्कशन कर लो, नहीं तो आगे बढ़ते हैं जी। चलो अब दो बातों पे आपको थोड़ा सा डिफरेंस सीखना है। Difference, difference in between degree of ionization and dissociation. वैसे तो दोनों बाद में हम सेम से वर्ड्स यूज करते रहेंगे, लेकिन फर्क है, फर्क है, ध्यान से सुनो। अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो वो ऑलरेडी आयंस फॉर्म में रहता है, already in the form of ion रहेगा, already in the form of ions रहेगा, वो already in the form of ions रहेगा। तो बच्चे ऐसे कंपाउंड्स का डिसोसिएशन होएगा, इनका आयोनाइजेशन नहीं होएगा। अगर आप थोड़ा सा सिर्फ इंग्लिश से भी बात को संभालो ना, तो आयोनाइजेशन का मतलब पता है क्या हुआ? आयंस का बनना। भाई वो तो ऑलरेडी आयंस है, तो इस केस में आयोनाइजेशन नहीं होएगा। इस केस में पता है कौन टर्म लगेगी? डिसोसिएशन। इस केस में जो टर्म लगेगी वो होएगी डिसोसिएशन। और अगर कोई वीक है, अगर कोई वीक है, क्लियर, उसमें आपके पास नंबर ऑफ आयंस कम होंगे, अब जब वो आयंस का फॉर्मेशन करेगा, जब भी वो आयन का फॉर्मेशन करेगा, और आयंस के फॉर्मेशन से रिलेटेड टर्म ही हम लोगों ने क्या रख रखी है, आयोनाइजेशन। तो आयोनाइजेशन टर्म कहाँ लगी? जिसे आयन बने। आयोनाइजेशन टर्म कहाँ लगी? जब आयंस बने। आयोनाइजेशन टर्म कहाँ लगी? जब आयंस का फॉर्मेशन हुआ। क्लियर है बच्चे? आयोनाइजेशन टर्म कहाँ लगी? जब आयंस का फॉर्मेशन हुआ। क्लियर है? और जब, और जब आपके पास आयंस ऑलरेडी थे तो वहाँ जो टर्म लगी उसका नाम दे दिया आपने डिसोसिएशन। अगर आप मेरी बात को एग्जैक्टली समझ पाए तो अगली हेडिंग मैं लेने जा रहा हूँ, factors affecting the degree of ionization. Factors affecting the degree of ionization. तो इसमें सबसे पहला फैक्टर है मेरे पास बच्चे डाइल्यूशन। इसमें सबसे पहला फैक्टर है मेरे पास डाइल्यूशन। डाइल्यूशन मतलब वॉल्यूम बढ़ाना। सबसे पहली टर्म है मेरे पास डाइल्यूशन मतलब वॉल्यूम बढ़ाना, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो ठीक है जी। वैसे मेरी फोटो कैसी आ रही है? सुंदर आ रही है? बता दो यार। वेरी गुड, थैंक यू। हाँ जी, डाइल्यूशन की बात हो रही है बच्चे, ध्यान से सुनना। तो इसमें आपके पास लगेगी Ostwald dilution theory. Ostwald dilution theory, Ostwald dilution theory सुनते रहना बच्चे। सबसे पहले ना, पहली बात, ये सिर्फ वीक पे एप्लीकेबल है, क्लियर ना? इसकी एप्लीकेबिलिटी किस पर है? ओनली एंड ओनली वीक पर। अब बच्चे कहेंगे क्यों भाई ऐसा क्यों, एप्लीकेबल ओनली ऑन वीक, ऐसा क्यों भाई? स्ट्रॉन्ग तो ऑलरेडी क्या था, इलेक्ट्रोलाइट था। अच्छा, स्ट्रॉन्ग तो अल्फा ऑलरेडी वन था, तो उसका अल्फा क्या बढ़ाना? स्ट्रॉन्ग का तो बच्चे ऑलरेडी अल्फा वन था ना, उसका क्या बढ़ाना? सुन पा रहे हो मेरी बात को? तो कभी भी क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आता है out of the four in which case we can apply the Ostwald dilution theory, then answer should be on weak. और वीक में कौन है बच्चे, भी बताए थे आपको, एच, एच क्या है, H C N, acetic acid, formic acid, ऐसे ढेरों, एन एच फोर ओ एच मैं बार बार इसलिए बोलता रहूँगा जिससे आपको याद हो जाएँगे। एप्लीकेबल किस पे? वीक इलेक्ट्रोलाइट पे। किसका इफेक्ट स्टडी कर रहे हो? डाइल्यूशन का। तो आप सारे के सारे इक्विलिब्रियम चैप्टर में भी रहे और कल आपने अच्छे खासे क्वेश्चन पूछ के मुझे फील कराया कि आप काम कर रहे हो, अच्छी बात है। One minus alpha, alpha, alpha by V, by V, by V.
ठीक है बच्चे, अब मैं इसको के ए, के ए फॉर क्या हो गया बच्चे, है तो equilibrium constant, acid dissociation constant, it is acid dissociation constant. जो ए है ना बच्चे, जो ए है ये इंडिकेट कर रहा है एसिड को, क्लियर है। तो मैंने क्या किया, न्यूमरेटर में एसिटेट, न्यूमरेटर में H plus, डिनोमिनेटर में C H three C O O H. ठीक हो गया जी। अब मैं इनकी वैल्यूज पुट करने जा रहा हूं, अब मैं इनकी वैल्यूज पुट करने जा रहा हूं, तो मेरे पास alpha by V, alpha by V, one minus alpha divided by V. अगर आप नहीं क्लियर कर रहे हो तो आप समझ गए, न्यूमरेटर में आपने इन दोनों को लिखा, डिनोमिनेटर में आपने इनको लिखा, वी से वी कैंसिल हो गया, तो आपके पास एग्जैक्ट के ए बराबर क्या आ गया, अल्फा स्क्वायर, सुन पा रहे हो, one minus alpha, alpha square, one minus alpha V. अब अगर आप अल्फा का, अगर आप अल्फा का रिलेशन निकालो किसके साथ, विद the we dilution, तो इस पेज से आगे चलूं भाई मैं, ये इक्विलिब्रियम का सेकंड पेज था हमारा। चलो, तो वीक तो था ही बच्चे, वीक तो था ही, तो वन माइनस अल्फा को आपने क्या कर लिया, वन कंसीडर, क्योंकि one is very greater than alpha. सुन समझ पा रहे होंगे मेरी बात को ना। तो आपने क्या कहा, के ए बराबर अल्फा स्क्वायर आ गया, या फिर ये alpha is equal to clear root K A into V आ गया, या फिर ये आपके पास alpha directly proportional to alpha directly proportional to root V आ गया। तो जब आप वॉल्यूम बढ़ाओगे बच्चे तो अल्फा बढ़ना शुरू हो जाएगा। सो पहला फैक्टर क्या था, पहला फैक्टर क्या था, डाइल्यूशन। जवाब क्या आया, when we increases volume degree of ionization increases, when we increases volume degree of ionization increases. जब आप वॉल्यूम बढ़ा रहे हो तो किसी भी वीक का अल्फा बढ़ना शुरू करेगा। तो किसी वीक को स्ट्रोंग बनाना है, किसी वीक को स्ट्रोंग बनाना है, किसी वीक को स्ट्रोंग बनाना है, तो आप क्या करो, वॉल्यूम को इनफाइनाइट कर दो, अल्फा आपके पास वन हो जाएगा और ये हंड्रेड परसेंट आयोनाइज होने लगेगा। अगर किसी वीक को स्ट्रोंग बनाना है तो वॉल्यूम क्या कर दो, इनफाइनाइट। वॉल्यूम इनफाइनाइट मतलब वॉल्यूम बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, जब वो पूरा आयोनाइज हो जाए तो बस उसको इनफाइनाइट वॉल्यूम बोल दो। इनफाइनाइट वॉल्यूम का मतलब ये नहीं होता bulk of the volume, infinite volume का मतलब होता है जब आपके पास एसिटिक एसिड का आयोनाइजेशन रुक जाए।
ठीक है जी।
Yes sir.
तो किसी भी वीक, किसी भी वीक का आयोनाइजेशन अगर आपको बढ़ाना है, ये हेडिंग थी हमारी factor affecting the degree of ionization, dilution बढ़ा दो, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन बढ़ जाएगा। तो इसमें काम के फॉर्मूले क्लियर, इसमें काम के फॉर्मूले कौन-कौन से निकले हैं जो हमें आगे हमारी हेल्प कर सकते हैं। K A alpha square one minus alpha V, पहला फॉर्मूला तो ये निकला है बच्चे। दूसरा formula is equals to root K A into V, तीसरा फॉर्मूला इसी से बना देंगे हम लोग, क्लियर, के ए बाई सी, क्योंकि वी और सी एक दूसरे के इनवर्स हैं। वॉल्यूम का रेसिप्रोकल कौन है बच्चे? कॉन्सेंट्रेशन। वॉल्यूम का रेसिप्रोकल कौन है बच्चे? कॉन्सेंट्रेशन। ये काम के फॉर्मूले निकले हैं इसके अंदर हमारे पास। इसके अलावा अगर पीछे झांको आप लोग तो H plus आयन की कॉन्सेंट्रेशन अल्फा बाय we या इसी को अल्फा सी, ये H plus आयन की कॉन्सेंट्रेशन निकली है बच्चे अल्फा सी, बहुत काम आएगी, इग्नोर मत करना। अल्फा सी, अगर मैं अल्फा की जगह root K A into C put कर दूं, इस अल्फा की जगह, इस अल्फा की जगह root K A into K A by C put कर दूं, समझे आ गया। H plus की कॉन्सेंट्रेशन कहां से उठाई? पीछे से। ये जैसी पुट की बच्चे अल्फा बाई we, इसको अल्फा इंटू सी लिख दिया और अल्फा की जगह क्या पुट कर दिया? रूट के ए बाई सी, ये वाला। इस अल्फा की जगह क्या पुट कर दिया बच्चे? रूट के ए बाई सी, और सी बाहर था, इसको सी स्क्वायर करके अंदर लिया है। तो आपके पास H plus की कॉन्सेंट्रेशन आ गई है रूट के ए इंटू सी या अल्फा सी, बड़ी काम आएगी बात। लेकिन फिर एक कंक्लूजन जो हमारे दिमाग में बार-बार आ रहा है, अगर आपके दिमाग तक पहुंच पाए तो बहुत अच्छी बात है। क्या? If you want to increase, if you want to increase, अगर आप, अगर आप बढ़ाना चाहते हो किसी का भी, किसी का भी जो कि वीक नेचर का है alpha, then you should increase the volume. अब मैं आपको सेकंड मेथड की तरफ लेके आऊं जो मेरे अल्फा को डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन को अफेक्ट करेगा। इसका नाम है कॉमन आयन इफेक्ट, इसको बोलते हैं common ion effect. Common ion effect में मैंडेटरी कंडीशन क्या है? One should be weak and second should be strong. यहां वीक इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए बच्चे, एक वीक का होना मस्ट है।
और दूसरा स्ट्रोंग होना मस्ट है, और इन दोनों में one ion should be common, एक आयन कॉमन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक वीक इलेक्ट्रोलाइट, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और one ion should be common, one ion should be common. किसी का कनेक्शन वीक हुआ था क्या, कोई बाहर हुआ था क्या जो भी वापस ज्वाइन किया है? चलो अच्छी बात है, उन्हीं को नहीं पता कौन बाहर हो गया कौन अंदर हो गया, नींद में लग रहे हैं सारे। कॉमन आयन इफेक्ट, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और one ion should be common in both, दोनों में एक आयन का कॉमन होना मस्ट है। अगले पेज पे जा रहा हूं बच्चे मैं, ये थर्ड नंबर पेज था मेरा। चलो now the page number fourth, now listen carefully. मेरे पास है acetic acid, it's very very important chapter, गलती से भी इसको दिमाग से निकलने मत देना, बड़ा नुकसान होएगा। ये मेरे पास बच्चे वीक है, ये मेरे पास स्ट्रोंग है, ये माइनस सी प्लस, ये स्लाइटली माइनस सी प्लस, मतलब इससे आयोनाइजेशन होएगा तब ये एसिटेट निकालेगा, और एक आयन दोनों में क्या है, कॉमन है। अब बच्चे कहते हैं, कैसे लगा, ली चैटलियर प्रिंसिपल का नाम तो सुना होगा, कल परसों जो मैंने बताया था आपको, और हो सकता है आपने उसको थोड़ा बहुत पढ़ा भी हो घर बैठकर। C H three C O minus N A plus, now see in the product side, in the product side acetate का कॉन्सेंट्रेशन क्या कर गया है, इंक्रीज कर गया है। इन द प्रोडक्ट साइड इसका alpha very less than 1 है, इसका अल्फा अप्रोक्सीमेट 1 है, लेकिन जो भी हो 1 ion is common. Acetic acid ऐसे थोड़ी है कोई ग्लास वुड और प्लास्टिक की तरह काम करता है, कुछ ना कुछ आयोनाइज तो होएगा ना, थो-, जो भी 5-4% होना है बच्चे। तो अब मुझे बता सकते हो कि अगर प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाए, what should be the direction of reaction? Backward. तो अगर आप मेरी बात को एग्जैक्टली पकड़ पाए, clear, increasing concentration of products, clear, due to increasing concentration of products, clear, reaction proceeds in backward direction. इसका दूसरा मतलब क्या निकला, इसका मतलब क्या निकला, क्लियर, जो स्ट्रोंग था और जो वीक था दोनों का आयोनाइजेशन घट गया, लेकिन जो significant decrease in, Significant decrease in ionization of the weak electrolyte. अगर आप एग्जैक्टली मेरी बात को समझ पाए तो हम क्या कहना चाहते हैं, रिएक्शन जब बैकवर्ड गई तो दोनों का आयोनाइजेशन घट गया। रिएक्शन जब बैकवर्ड गई तो दोनों का आयोनाइजेशन घट गया। रिएक्शन जब बैकवर्ड गई दोनों का आयोनाइजेशन घट गया। लेकिन जो significant decrease in the ionization हुआ है, significant decrease in the ionization हुआ है, वो किसका हुआ है भाई? वीक का हुआ है। क्यों? मान लो वो चार परसेंट आयोनाइज हो रहा है, पांच परसेंट हो रहा है, दस परसेंट हो रहा है, अगर वो फिफ्टी परसेंट भी डिक्रीज कर गया तो सिग्निफिकेंट डिक्रीज है। और मान लो कोई भी सौ परसेंट आयोनाइज हो रहा है, उसमें चार पांच परसेंट की कमी हो गई, तो आपको क्या इससे क्या फर्क पड़ता है? पहले हंड्रेड परसेंट था, अब ninety eight percent, ninety five percent है, तो कुल मिलाकर डिक्रीज दोनों का हुआ है, बट सिग्निफिकेंट डिक्रीज किसका हुआ है? Of the weak electrolyte. Logic और एग्जाम्पल उठा लो, N H four O H, N H four plus O H minus, N H four C L, पहला वीक बेस है, alpha very less than one है, दूसरा है ही सोल्ट, दूसरा है ही salt, salts are generally strong electrolyte, इसका अल्फा अप्रोक्सीमेट वन है। तो कौन कॉमन आयन हो गया बच्चे, समझ पा रहे हो? कॉमन आयन कौन है आपके पास? अमोनियम। और आप बता सकते हो significant decrease in the concentration of और आयोनाइजेशन ऑफ, हाँ जी, सिग्निफिकेंट डिक्रीज ऑफ अल्फा किसका देखेंगे वो, वो होएगा वीक का। डिक्रीज दोनों होंगे गारंटीड। पहली बात तो कॉमन आयन इफेक्ट लगता कब है? जब दोनों में एक वीक हो एक स्ट्रोंग हो, दोनों में एक वीक हो एक स्ट्रोंग हो, दोनों में एक वीक होना चाहिए और एक कैसा होना चाहिए, स्ट्रोंग होना चाहिए, तब लगेगा आपका कौन, कॉमन आयन इफेक्ट। और कॉमन आयन इफेक्ट जब लग जाए, कॉमन आयन इफेक्ट जब वर्किंग हो जाए, तो चेक करो significant decrease in the alpha. और हमारी हेडिंग क्या थी, जस्ट हम पढ़ रहे थे factor affecting the degree of ionization, हम पढ़ रहे थे factors affecting the degree of ionization. तो उसमें पहला हुआ वॉल्यूम बढ़ाओ, बढ़ेगा। दूसरा हुआ अगर कॉमन आयन इफेक्ट आ जाए तो अल्फा मतलब degree of ionization of weak क्या हो जाएगी, डिक्रीज। कुल मिलाकर पहला भी वीक पे लगा, दूसरा भी वीक पे सिग्निफिकेंट इंपैक्ट हमने ऑब्जर्व किया। अगर आपको इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा तो डिस्कशन कर सकते हो।
ये समझ गए लिखा है लस्सी पी, इसका मतलब समझ गए ना क्या लिखा है? लस, लस्सी पी, हाँ ली चैटलियर प्रिंसिपल। एक बच्चा कहता है सर ये लस्सी पी, <laughs> मैंने कहा तू पी ले भाई, बच्चे तो ली चैटलियर प्रिंसिपल पढ़ेंगे। तो एलसीपी मतलब क्या हो गया? Le Chatelier principal. आगे बढ़े भाई, चलो 5 नंबर पेज मेरा शुरू हो गया IONIC EQUILIBRIUM का। डाउट हो तो पीछे ले जाने की फ्रीडम है आपको, मैं फिर कह रहा हूं इमीडिएटली डिस्कशन करना अगर कहीं गाड़ी फंस रही हो आपकी तो। चलो तीसरा फैक्टर जानने जा रहे हैं जिसको बोलते हैं odd ion effect. Odd ion effect, ठीक है जी। अब इसमें भी वही कहानी है, इसमें भी वही कहानी है। एक वीक ले लो, एक स्ट्रोंग ले लो, बट इन दोनों में क्लियर एक एक आयन ऐसा होना चाहिए क्लियर जो आपके पास अपोजिट हो, मतलब वन इधर केटायन और एनायन। इसमें ऐसा कोई एनायन हो या केटायन हो, मतलब रेसिप्रोकल, यहाँ केटायन तो यहाँ एनायन हो, यहाँ एनायन, जो दोनों से जब मिले, जब एक दोनों से अट्रैक्शन हो तो एक वीक इलेक्ट्रोलाइट का फॉर्मेशन हो जाए। क्लियर ना? एक वीक इलेक्ट्रोलाइट का फॉर्मेशन हो जाए, मतलब न्यूट्रलाइजेशन हो जाए। ये पढ़कर ज्यादा पता चलेगा, चेक करना जो बात मैं बोलने जा रहा हूं, लिसन केयरफुली। यहां मेरे पास NH4OH है, ये भाई साहब आयोनाइज हुए जा रहे हैं थोड़े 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 ढीले ढीले से, रो रो कर, क्योंकि ये वीक है। N H four, NH4OH weak है, ये आपको समझ में आ गई होगी बात। अब इसमें HCl डाल दिया जो हीरो है, स्ट्रोंग है। अगर आपने ऊपर की कंडीशन पढ़ी थी तो आप शायद समझ गए हो, वीक में या तो केटायन हो या एनायन हो, अब एनायन ऐसा है, स्ट्रोंग में केटायन हो या एनायन हो, फिलहाल केटायन ऐसा है। ये दोनों आपस में रिएक्ट अगर कर लें तो बनेगा वाटर, और वाटर इटसेल्फ न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस हो गया, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट हो गया, वीक इलेक्ट्रोलाइट हो गया। तो अब इससे क्या होएगा, फिर एलसीपी, एलसीपी प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी बच्चे, बता दे यार। होए, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा कहाँ होगी? OH भी खाया गया, H भी खाया गया। ओ यार आध्या मुक्का खाएगा तू मेरे से।
हाँ OH भी H दोनों प्रोडक्ट साइड में दोनों रिएक्ट कर गए, पानी बन गया, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन कम हो गई, और प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन कम होना ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंगली रिएक्शन कहाँ प्रोसीड करेगी? हाँ, reaction proceeds in forward, reaction आगे बढ़ने लगी बच्चे। तो ओड आयन इफेक्ट अल्फा को बढ़ा रहा है, common ion effect, common ion effect alpha को डिक्रीज कर रहा है, क्लियर। और वॉल्यूम जो है, डाइल्यूशन जो है, वो अल्फा को बढ़ा रहा है। तो ये तीन कंक्लूसिव बातें, ये तो डिस्क्रिप्शन था पूरा, लेकिन जब हम फाइनल पेपर के लिए जा रहे होंगे तो हमें आयोनाइजेशन को अफेक्ट करने वाले factors, factors affecting ionization, factors affecting alpha, तो directly dilution, directly dilution, clear, inversely common ion, directly odd ion, clear है। तो इतने इतने से काम ज-, बन सकता है। अगर आप फाइनल पेपर देने जा रहे हो उससे पहले इसको प-, पढ़ के चले जाओ बस। किसी को रोकना हो, कोई बात करनी हो, कोई बात पूछनी हो, मोस्ट वेलकम, बात करो, बोलो बेटा। वो, वो मैं इसमें लूँगा बच्चे ना, मेरे को कल याद आ गया था वो, ठीक है ना, वो मुझे याद आ गया था, क्लियर। मैंने सोचा अभी बीच में इसको फंसाते ही नहीं, लेकिन मुझे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि उसका क्वेश्चन तो आएगा ही कोई ना कोई, और वो पक्का डिस्कशन में वापस आ ही जाएगा, है ना। लेकिन वो हमारी ना सुपर ट्रिक से निकल आएगा। सुपर ट्रिक मेरे पास थी ना, alpha directly V power delta N by two and inversely to V P, P delta N by two, उस ट्रिक से निकल आएगा। मतलब पाँच छह मिनट का काम है, चाहे तो मेरे से डाउट डिस्कशन में लगेंगे ना आज हम लोग, तब मैं करवा दूँगा, ठीक है। वो मेरे को याद आ गया था कल ना जब हम क्लास फ्री कर रहे थे, मेरे को फिर कहा मैं बीच में नहीं फंसाते उसको, मैं करवा दूँगा उसको, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम पे जाना होता है और कांस्टेंट प्रेशर पे जाना होता है ना, तो उसको मैं करवा दूँगा पक्का, ठीक है। चलो, ये एलसीपी की बात समझ में आ गई आपको, और इन तीनों में कोई डाउट नहीं है। तो अब मैं टच करने जा रहा हूं इस चैप्टर का very very important topic, that is the pH.
सुनो भी ध्यान से, pH term given by the Sorensen, ये है क्या? Measurement of acidity and basicity, measurement of the acidity and basicity. ये एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ को पता लगाने का तरीका है। कौन? पीएच। क्लियर है? तीसरी बात, अगर किसी को पीएच का लिटरल मीन समझना है तो इसी को कुछ बुक्स ने लिखा power of H plus ions, कुछ बुक्स ने लिखा potential of H plus ions, और कुछ बुक्स ने लिखा potential of H plus ions. Concentration, H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन का पावर का पोटेंशियल का पोटेंशियल। ठीक है जी, चौथे नंबर पे ध्यान से सुनना, एक आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर के बारे में बात करनी है आपसे। आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर, और इसको ना जब पढ़ो तो इसका मतलब निकालो पानी के आयंस का multiply, ionic product of water. ये H2O लिखा, ये H plus लिखा, ये OH लिखा, के इक्विलिब्रियम लिख दिया, H plus लिख दिया, OH माइनस लिख दिया, वाटर यहाँ लिख दिया। और आपको एक बात बताई थी, चैप्टर का नाम था मोल कॉन्सेप्ट, एक दिन डिस्कशन भी कर रहे थे इवनिंग में, तब भी बताया था molar concentration of water mole per litre. मैंने कहा था इसको ओपन कर लो, समझ में आ जाएगी बात। How many moles of water in 1 litre? How many moles of water in 1 litre? 55.5। मुझे लगता है सबका गायब हो गया काम। आगे ना कराऊं भाई, छोड़ दूं? समझ गए ना इस बात को आप लोग? अब मैंने क्या किया, यहां से के को कांस्टेंट मतलब हायर कॉन्सेंट्रेशन थी इससे मल्टीप्लाई कर दिया, और इस पूरे को कलेक्टिवली मैंने के डब्ल्यू लिखना शुरू कर दिया। तो पानी के आयंस का multiply, ionic product of water मतलब वाटर में पड़े हुए आयंस, कौन एच ओ एच, और 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसकी वैल्यू ten raise to power minus fourteen mole square per litre square है, क्योंकि ये भी मोल पर लीटर, ये भी मोल पर लीटर। और शायद आपको पता हो जब वाटर आयोनाइज हो रहा है, शायद आपको पता हो, कोई बताएगा इट इज एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक, पानी का टूटना, वाटर का डिसोसिएशन होना।
खुशी के अकॉर्डिंगली एक्सोथर्मिक। अच्छा बच्चे, इस पेन को तोड़ना है मान लो, तो हीट मिलेगी हमें। अनुराग के accordingly endothermic, it is 101% endothermic. Khushi endo, endo bond तोड़ना है बच्चे, मान लो किताब को फाड़ना है हमने, तो एनर्जी लगेगी। एंडोथर्मिक तोड़ना है, एक दूसरे के अट्रैक्शन फोर्स से फ्री करना है। अच्छा बात सुनो, हमने सीखा था वेंट हॉफ इक्वेशन, हमने सीखा था वेंट हॉफ इक्वेशन, हमने सीखा था वेंट हॉफ इक्वेशन। अगर मैं किसी एंडोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर बढ़ा दूँ तो व्हाट अबाउट द के? किसी एंडोथर्मिक रिएक्शन में अगर मैं, सब भूल भाल के तुम लोग, हमारे बुक के बढ़ेगा, when we increases temperature K will be increase. तो जब इसको आप 90 डिग्री पे लेके जा रहे हो, जब इसको 100 डिग्री पे लेके जा रहे हो, तो इसकी वैल्यूज बढ़ेंगी। Ten to power minus thirteen, ten to power minus twelve, ऐसी वैल्यूज आनी शुरू हो जाएँगी। और मान लो इसी को तुम लोग कम टेम्परेचर पे लेके चले गए, 0 डिग्री टेम्परेचर पे लेके चले गए, इसको 0 डिग्री टेम्परेचर पे लेके चले गए, तो ten to power minus fifteen घट गया, तो टेम्परेचर घटा, के घटा, टेम्परेचर बढ़ा, के बढ़ा। इसमें भी कुछ लोग बड़े शानदार होते हैं, कहते हैं सर आपने गड़बड़ कर दी। मैंने कहा क्या? कहते 15 तो ज्यादा होता है। मैंने कहा माइनस फिफ्टीन है पावर में, माइनस फिफ्टीन नॉट फिफ्टीन। तो टेम्परेचर बढ़ाओगे के बढ़ेगा सर ऑलवेज। मैंने कहा क्या ऑलवेज? एंडोथर्मिक के लिए always. So ionic product of water H two O, H plus O H और इसके आयंस के प्रोडक्ट का multiply, that is known as IONIC PRODUCT OF WATER। हम पीएच के बारे में पढ़ना शुरू कर चुके हैं। It is very important term of this chapter given by Sorensen. It is a measurement of acidity basicity. pH power of H plus, potential of H plus, potential of H plus. Ion के इसके बाद एक वेरी इंपॉर्टेंट टर्म उठाई, आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर, पानी के अंदर के आयंस का मल्टीप्लाई। पानी के अंदर आयन तो दो ही है, H O H, H O H. हे महान जनता सो गई क्या? आगे बढ़ू मैं? चलो सोने पे यस सर, आगे बढ़ने पे यस सर, आगे बढ़ने पे। चलो नेक्स्ट पेज मेरे पास है 7, ध्यान से सुनना। मैंने आपसे एक बात करनी है यहाँ, वेरी सिंपल एंड इजी। इसके आगे बढ़े हम लोग। हाँ जी, मुझे यहाँ जो आपका डिस्कशन चाहिए, एक तो मैंने बता दिया कि के डब्ल्यू क्या है। अब मेरे पास है पीएच रेंज, ठीक है जी। अगर मैं 25 डिग्री पे पीएच रेंज लेता हूँ, पीएच रेंज, तो ये 0 से लेकर 14 तक चलेगी और इसका मिड पॉइंट होएगा बच्चे जिसका मिड पॉइंट होएगा वो सेवन होएगा, और सेवन मिड पॉइंट का मतलब क्या होता है? न्यूट्रल। मिड पॉइंट अगर सेवन है तो इसका मतलब है न्यूट्रल। और यहाँ कौन है बच्चे? एसिडिक। और यहाँ कौन है आपके पास? बेसिक। जो जितना फोर्टीन की तरफ गया स्ट्रॉन्ग बेस, जो जितना नीचे की तरफ गया उतना स्ट्रॉन्ग एसिड। यहाँ स्ट्रॉन्ग एसिड, यहाँ पीएच की value one two three four five seven eight nine ten eleven, clear, ऐसे करके इंक्रीज हुए जा रही है। और पीएच की वैल्यू बढ़ना, अगर थोड़ा सा पीएच के बारे में आप जानने में इंटरेस्टेड हो, पीएच है क्या? It is minus logarithm of H plus ion concentration. It's very very important now. What is a pH? It is minus logarithm of H plus ion concentration. pH is the minus logarithm of H plus ion concentration. इसी से मिलती जुलती एक टर्म और रख दी हमने, इसी से मिलती जुलती टर्म और रख दी हमने, pOH minus logarithm of hydroxide ion concentration. pH is equals to minus log of H plus, pOH is equals to minus. और वेरी इंपॉर्टेंट एक और बात, इसको अगर भूल गए तो आगे आप कर ही नहीं पाओगे किसको, पीएच के क्वेश्चंस को। जो कॉन्सेंट्रेशन है it should be in the normality term. क्या कोई बच्चा मुझे गाइड कर पाएगा कि मोलैरिटी को नॉर्मेलिटी में कैसे कन्वर्ट करना है? नहीं, किसको, यानी
Molarity into N factor.
Simple, clear ना? Molarity should be multiply with N factor, तो किसमें बदल जाएगी? नॉर्मेलिटी में। मोल भी पढ़ लिया, सॉल्यूशन भी पढ़ लिया, अब IONIC EQUILIBRIUM पे आ गए। उसमें आपको इनफाइनाइट टाइम्स बताया क्या कि जब आपके पास एन फैक्टर कंफर्म्ड हो, और मैंने आपसे पहले कहा था जब हम उसको मोल में पढ़ रहे हैं, जब हम उसको सॉल्यूशन में पढ़ रहे हैं, इट इज वेरी यूजफुल कि इसको आयनिक में हम यूज करेंगे। N factor one, N factor two, N factor one, N factor two, S three P O two, N factor one, S three P O three, N factor two, S three P O four, इस पे बात हुई थी आपसे, एन फैक्टर थ्री, ठीक है जी। हाइपोफॉस्फोरस, फॉस्फोरस एंड फॉस्फोरिक, और एन फैक्टर पता हो तो काम करना बड़ा आसान हो जाएगा। तो इसीलिए ध्यान रखो जो H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन है it should be in the normality term. कई बार ऐसा होता है कि बच्चे पूछ लेते हैं सर ऐसा क्यों, why in the terms of normality, why in the terms of normality, normality क्यों है? किसी के पास जवाब?
Why normality, why not normal molarity? Normality क्यों, मोलैरिटी क्यों नहीं? पता है वैसे आप लोगों को, आपने पढ़ा हुआ ये जब हम सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ रहे थे और मोल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे। जल्दी जल्दी जवाब दो। हाँ जी, हम्म, दोनों ही करते हैं मोलर टेम्परेचर पे, अकेली ये क्यों बच्चे? दोनों डिपेंड करते हैं, दोनों करते हैं वॉल्यूम पे।
मोलर कॉन्सेंट्रेशन बताती है।
ओके आगे। हम्म, चलो बच्चे देखो, जब आपके पास one M H two S O four है ना, one M H two S O four, one M, तो इसका मतलब क्या वन मोलर एच प्लस है? सही सी बताना बिल्कुल। जब one M H two S O four है, चलो ऐसे सीख लेते हैं, लड़ाई करना सीखो क्वेश्चन के साथ। One M H two S O four का मतलब क्या हुआ? Two H N H O four minus two. तो क्या one M H two S O four का मतलब वन मोलर एच प्लस है? नहीं है ना, नहीं है ना, नहीं है ना। वही कह रहा हूं कि जब हम मोलैरिटी लिख रहे हैं तो एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन हमारे पास आयंस की मिली नहीं रही, और हाइड्रोजन की पावर का माइनस लोगी तो पीएच है। जब हमें एक्चुअल इंफॉर्मेशन, अच्छा बात सुनो, अब मैंने one N H two S O four लिख दिया, अब मैंने इसका मतलब पता क्या निकला? Point five M H two S O four, yes और नो? एन फैक्टर का डिवाइड। तो अब सुनो, जब आपके पास point five M H two S O four mean आपके पास one N H two S O four है, इसको टुकड़े करें हम लोग, ये एच प्लस आया, ये एच एस ओ फोर आया, सिंपल। पॉइंट पांच मोल, पॉइंट पांच एम एच प्लस नहीं देगा, वन एम एच प्लस देगा। और वही तो मैं शुरू से बोलता रहा हूं, when we have one N H two S O four, one N mean exact information about the H plus ions. H plus बताएगा कौन? मोलैरिटी, नॉर्मेलिटी। जबकि ये मुझे मोलैरिटी जो है ये एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन नहीं देगी। एक बार फिर, when we have 1 M H two S O four, what mean of it? 2 M H plus. तो हम पेपर में वन एम लिखकर सोल्व करके आ गए, फिर तो गड़बड़ हो जाएगी।
लेकिन जब आपको वन नॉर्मल दे रखा हो तो उतने ही एच लिखे जा सकते हैं ना। वही कह रहा हूँ कि normality will give the exact H plus ions, जबकि मोलैरिटी मुझे एग्जैक्ट एच प्लस देगी नहीं, उसको मुझे एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसीलिए ध्यान रखो, अगर आपको real power of H plus निकालनी है, और आपको real power of H plus निकालनी है, अगर आपको real power of H plus निकालनी है तो आपको नॉर्मेलिटी ही लेनी पड़ेगी, मोलैरिटी गलत इंफॉर्मेशन दे सकती है। किसी को कोई ऑब्जेक्शन हो तो बात कर लो। पीएच का और H plus आयन कॉन्सेंट्रेशन का क्या रिलेशन निकला आया? इनवर्स का। जितना H plus आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी पीएच उतनी कम हो जाएगी, जितनी H plus बढ़ेगी उतनी पीएच कम हो जाएगी, उल्टा चलेगा एक, एक दूसरे का। माइनस लोग है ना बच्चे। ऐसी पीओएच भी हाइड्रोक्साइड आयन कॉन्सेंट्रेशन का इनवर्स हो गया बच्चे। चलो अब हम डिटर्मिनेशन की तरफ बढ़ते हैं। पीएच निकालने के क्वेश्चंस। तो पहला केस, इफ स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग एसिड और strong base is given, strong acid strong base दे रखा हो तो आपको डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन यूज कर लेनी है इन टर्म्स ऑफ, अभी बताया था नॉर्मेलिटी। अगर कभी स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा हो तो आपको कॉन्सेंट्रेशन को in terms of normality direct use कर लेना है। अगर कभी स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा हो, कहते क्वेश्चन करवाओ one N H two S O four what will be pH, तो आपने कहा pH is equals to minus log one, ये सीधा यूज कर लिया। लॉग वन का वैल्यू सबको पता है। मान लो इसकी जगह ten to power minus two M H two S O four दे रखा होता, तो सबसे पहले इसको दो से मल्टीप्लाई करते, क्योंकि इसका एन फैक्टर बच्चों को पता है।
इसका एन फैक्टर कितना है? टू है। तो ये two into ten to power minus two हो जाता। pH is equal to minus log two into ten to power minus two. और इसके लिए मैंने बच्चों को एक सोल्व करने का सिंपल सा तरीका बता दिया। Minus log x into ten to power minus y लिखा हो, जैसे टू एक्स को इंडिकेट कर रहा है, ये ten to power minus two minus y को इंडिकेट कर रहा है, तो y minus log x is direct answer solve करके। तो ये क्या आ गया? Two minus log two, two minus point three zero one zero. Your answer is approx one point seven. सदमे में लग रहे हो, सारे सदमे में चले गए। तो अगर मैं आपको ten to power minus two M calcium hydroxide दे दूं, what should be the pH? Just waiting for your answer. बोलो भी बोलो।
Minus log two.
हाँ जी, first at all check is it acid और बेस।
Base.
अगर ये एसिड है तो डायरेक्ट पीएच निकलेगी, अगर बेस है तो पहले पीओएच निकलेगी। ये गलतियां आपने नहीं करनी है। तो अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आ गया 12.3
Yes.
मोलैरिटी है ना बच्चे, और ये एन फैक्टर दो है इसका। तो जब मैंने इसको सोल्व करना शुरू किया तो सबसे पहले मैंने इसकी नॉर्मेलिटी पता लगा ली two into ten to power minus two, क्योंकि इसका एन फैक्टर क्या था टू। अब सबसे पहले इसका पीओएच निकालेंगे, minus log of hydroxide minus log two into ten to power minus two आपको बताया था सोल्व करना, टू माइनस लॉग टू मतलब ये कितना आ गया वन पॉइंट सेवन, और पच्चीस डिग्री पे पीएच पीओएच का सम फोर्टीन है, तो पीओएच वन पॉइंट सेवन आ गया, पीओएच वन पॉइंट सेवन आ गया। पीएच आपके पास क्या आ जाएगा exact twelve point three, it is basic in nature. अगर टेम्परेचर बदल दे तो रेंज भी बदल जाएगी।
अभी ये बोर्ड पे पड़े हुए दो तीन क्वेश्चन आपको समझ में आए तो इसके लिए मैंने चेक पॉइंट बनाए कि आपको करना क्या है। सबसे पहले चेक करो is it strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस। सबसे पहले चेक करो is it strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस, फिर मोलैरिटी को नॉर्मेलिटी में बदलो, ये सेकंड चेक पॉइंट है। फिर तीसरे नंबर पे जाके टेम्परेचर चेक करो, तीसरे नंबर पे जाके टेम्परेचर चेक करो, क्योंकि अगर 298 है तो रेंज 0 से 14 तक की है, अगर यही टेम्परेचर 0 डिग्री है तो रेंज 0 से 15 की है, और यही अगर 100 डिग्री है तो रेंज 0 से 12 की है पीएच रेंज। मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं, अगर कोई बात समझ नहीं आ रही तो डिस्कशन बनता है, समझ में आ रही है तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि आप इतने समझदार बच्चे हो। चेक पॉइंट ध्यान कर लेना, first check strong acid strong base, then you should check molarity दे रखी है, convert to normality, then you should check the temperature. अगर टेम्परेचर 25 डिग्री है तो 0 से 14 वाली रेंज है, पीएच पीओएच का सम 14 है। अगर 0 डिग्री है पीएच पीओएच का सम 15 है, और अगर 100 डिग्री है तो पीएच पीओएच का सम 12 है, 12 है। कोई कंफ्यूजन नहीं किसी बच्चे को?
No sir. No sir.
चलो जी नेक्स्ट मैं इसमें जो बात आपको बताने जा रहा हूं, अब मैं केस नंबर 2 टच कर रहा हूं। केस नंबर 2 का मतलब क्या हुआ? In case of weak acid और weak base, weak acid weak base. तो अब आप थोड़ा सा समझदारी दिखानी है। मैंने पहले भी आपको हिंट दे दिया था कि वीक एसिड वीक केस के, वीक एसिड और वीक बेस के केस में ना अल्फा लेस देन 1 है। वीक एसिड वीक बेस के केस में अल्फा लेस देन 1 है। यहां मैंने NH4OH लिख दिया बच्चे। NH4OH को जानते हो ना, ये एक वीक
बेस है।
बेस है, ठीक है। तो अब 1 minus alpha C alpha C alpha C, 1 minus alpha C alpha C alpha C. अगर तुम थोड़ा सा भी ध्यान से देखो तो अल्फा 1 तो है नहीं, अल्फा वन तो है नहीं, अल्फा वन था पिछले केस में, स्ट्रोंग के केस में, तो सीधे कॉन्सेंट्रेशन यूज कर ली। पिछले केस में अल्फा क्या था आपके पास, वन, तो वहाँ H plus को सीधे C लिख लिया, तभी लिखा था ना डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन को यूज करो, डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन को यूज करो, डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन को यूज करो।
One.
अब डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन आप यूज कर नहीं सकते, क्यों भी महान आत्मा हो, क्यों नहीं यूज कर सकते, क्योंकि अल्फा लेस देन वन है। तो आपको अगर थोड़ा सा पीछे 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 चलूं तो आपको बताया था कुछ इंपॉर्टेंट बातें निकलकर हमारे सामने आ रही हैं, क्लियर, कुछ इंपॉर्टेंट बातें निकलकर हमारे सामने आ रही हैं। वो था H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन, मतलब अल्फा सी, एक क्या आई थी रूट के ए इंटू सी, अगर आपने फोकस किया हो तब मैंने कहा था इंपॉर्टेंट बातें निकल कर आ रही हैं। H plus in the case of weak alpha C, in case of अगर अल्फा नहीं दे रखा हो तो रूट के ए इंटू सी। पता नहीं इस पेज को भूल गए कि याद है आपको। अब मुझे पीएच निकालनी है, मुझे पीओएच निकालनी है, माइनस लॉग H plus, कहते जी H plus की जगह सीधी कॉन्सेंट्रेशन पुट कर दो, मैं कहना बिल्कुल नहीं, क्या पुट करूंगा अल्फा सी। अगर ये भी नहीं पुट कर पाया, अल्फा वल्फा नहीं दे रखा हो तो रूट के ए इंटू सी, और यहां minus log hydroxide minus log alpha C, alpha given ना हो तो रूट के बी इंटू सी। तुम इस क्वेश्चन की मजबूरी, क्वेश्चन की मजबूरी क्या है, यहां मेरे पास वीक था, वीक के केस में अल्फा, वीक के केस में अल्फा, वीक के केस में अल्फा वन नहीं है, वीक के केस में अल्फा वन नहीं है, तो क्या करें, H plus की जगह अल्फा सी पुट कर दो, अल्फा नहीं दे रखा हो तो क्या पुट कर दो, रूट के ए इंटू सी, तो फिर के ए की डिमांड कर लेना बस।
Yes sir.
अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन मेरे दिमाग में क्या जा रहा है, ध्यान से सुन लो। कहते हैं जी find pH, find pH point one M acetic acid with alpha four percent. तो आपने कहा अल्फा क्या करना है, बस pH is equals to minus log point one is equals to one, is it? क्या ये आंसर ठीक है?
No sir.
पूरी तरह से गलत है। तो कोई गाइड करेगा मेरे को क्या करना चाहिए मुझे? अल्फा की जगह हाँ फोर बाय हंड्रेड,
Into zero point one.
हाँ जी ये अल्फा सी है बेटा, minus log four into ten raise to power minus three, pH is equals to, अभी थोड़ी देर पहले सिखाया था, अगर आप नींद में नहीं थे तो इसको सोल्व कैसे करना है। Minus log x into ten to power minus y is equals to y minus log x, three minus log four. Log one पता था जीरो है, log टू आपको पता है पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो है, log point three, log three sorry, इस साइड में लिखना चाहते हो लिख लो, बहुत काम आएँगे। Log one zero, log two point three zero one zero, log three zero point four seven eight point five के अप्रोक्स करके आंसर निकाल देना। Log four is a double of log two. जिस दिन केमिकल काइनेटिक्स आ गया फिर इस, इससे लड़ाई करनी पड़ेगी। Point six nine eight approximate point seven, log six, log six is equal to log three into two, तो log दो को और तीन को ऐड कर दो। क्यों भाई, इनका यूज हम करना सीख लेंगे अब। तो log थ्री माइनस क्या कर दिया, point six, it is two point four. पता नहीं आप सुन भी रहे हो कि नहीं सुन रहे हो, मेरे को तो अब डर लगने लगे आपको पढ़ाते पढ़ाते।
मैम सुन रहे हैं।
पक्की गल।
यस।
और सुनने के साथ ये बात सारी समझ में आ रही है आपको कि केस वन में हमारे साथ क्या चीज थी, अल्फा वन था तो डायरेक्ट कॉन्सेंट्रेशन यूज कर ली। वी के केस में मेरे पास, मेरे पास, मेरे पास alpha is equal to one नहीं है तो अल्फा यूज कर लेते हैं, भी एच प्लस कितने पता लगा लेते हैं। कभी भी one M, one M acetic acid one M H नहीं देगा, one M acetic acid one M H नहीं देगा, जबकि one M H C L can give the one M H plus. हाँ जी बेटा, ये रही मोलैरिटी। क्या आपके दिमाग में ये बात जा रही है कि इसको नॉर्मलिटी में बदलो? वो तो यही, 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 यही सेम यही आंसर था ऋषिता।
इसका तो एन फैक्टर वन है।
जो बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था उसका सेम यही आंसर आने वाला था कि इसका एन फैक्टर तो वन है, तो पॉइंट वन एम लिखो चाहे पॉइंट वन एन लिखो इस केस में, इस केस में। अदरवाइज अगर कोई और केस होता तो पीछे बता ही चुका हूं कि एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करके उसको नॉर्मलिटी में कन्वर्ट करना मस्ट है, क्योंकि molarity doesn't give the exact information of H N O H.
तो वीक के केस में पता चल गया।
Yes.
तो इसी के जैसा कोई क्वेश्चन और सामने वाले ने बना दिया, मान लो इसी के जैसा कोई और क्वेश्चन सामने वाले ने बना दिया, पॉइंट जीरो टू, ठीक है जी, ऑक्सैलिक एसिड वीक ही है, ऑक्सैलिक एसिड, यहाँ एम लिख दिया, क्लियर, और कह रहा है कि इसका पीएच कैलकुलेट करो, मैंने कहा जी कर देते हैं। थाई weak oxalic acid is a weak acid, तो उसको यहाँ मुझे के की वैल्यू देनी पड़ेगी, और के की वैल्यू मान लो ये दे गया वो, और अल्फा भूल गया, आपने कहा अल्फा भूल गया तभी तो के काम आएगा, अल्फा भूल गया तभी तो के काम आएगा। डेटा लिखवाओगे क्या लिखना है,
Zero point zero four ten six.
Zero point zero four in ten to power minus six minus log, ये के की वैल्यू है, ये मोलैरिटी को नॉर्मेलिटी में कन्वर्ट करके concentration of the oxalic acid है, तो ये मेरे पास four into ten to power minus eight, ये minus log two into ten to power minus four, four minus log two, four minus point three zero one zero, it is three point seven. ठीक है भाई, किसी को सदमा लगाओ तो बात कर लेना। ये भी वीक एसिड और वीक बेस के केस में, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के केस में हमने दो केस अब तक किए हैं। अब हम केस नंबर थ्री पे मूव करेंगे। कभी-कभी बच्चे पता है आपको मोल कॉन्सेप्ट कर चुके हो आप लोग, सॉल्यूशन चैप्टर भी, तो इतना बड़ा एडवांटेज आपके पास इन चीजों का। कभी-कभी आपको ना वो मास दे देगा, कभी-कभी आपको मास की जगह पे मोल दे देगा, कभी-कभी आपको नंबर ऑफ एटम्स दे देगा, कभी-कभी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दे देगा। उन सब केस में सबसे पहले आपको मोल में चेंज करना होएगा। ये तो मोल दे ही रखा है सीधा, यहाँ मोल, और यहाँ कभी-कभी वॉल्यूम भी दे देगा एनटीपी एसटीपी वाला। तो क्या बच्चे गाइड कर पाएँगे? पहले केस में मास को मोलिकुलर मास में कैसे चेंज, आ, मास को मोल में कैसे चेंज करूँ? डिवाइड। ये तो मोल था, ऐसा ही रहेगा, कोई चेंज नहीं आएगा। क्लियर? एटम्स को यहाँ भी मॉलिक्यूल्स को एवोगैड्रो, और यहाँ लीटर वीटर के अकॉर्डिंगली, ठीक है जी। और मोल निकलने के बाद का ट्रीटमेंट फिर शुरू हो जाएगा। क्या निकालनी? मोलैरिटी, और मोलैरिटी को एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करके नॉर्मेलिटी। तो ऐसे कई क्वेश्चन में आपको तंग करने की कोशिश करेगा, बट तंग होना मत, क्योंकि तुम्हारे पास दो स्ट्रोंगली सपोर्टिव चैप्टर है, दो स्ट्रोंगली सपोर्टिव चैप्टर है। एक का नाम है मोल कॉन्सेप्ट, दूसरे का नाम है सॉल्यूशन।
हाँ जी, तीसरा केस उठाएँ।
Yes.
केस नंबर थ्री भी तुम कंफर्ट जोन में हो, मिक्सिंग। मिक्सिंग में पहला केस हमारे पास उठेगा क्या? नेचर सबका सेम हो, नेचर सेम हो मतलब एसिड प्लस एसिड और बेस प्लस बेस, नेचर सबका सेम हो, acid plus acid, base plus base. तो फॉर्मूला सब बच्चों को पता है, N one V one, N two V two, जितने सॉल्यूशंस मिक्स कर लिए सबको ऐड कर देना। N final V final, V final दो जगह, दो तरीके का हो सकता है, या तो सम ऑफ गिवन वॉल्यूम्स हो या वी फाइनल गिवन डेटा भी होता है कई बार। गिवन डेटा समझ गए ना कि वो कहते हैं चार सौ एम एल है, पाँच सौ एम एल है, तीन सौ एम एल है, इस तरीके से वन थाउजेंड एम एल कर दिया तो वी फाइनल अपनी तरफ से भी दे सकता है पेपर में। इस टाइप के क्वेश्चन भी हम सॉल्यूशन चैप्टर में कर चुके हैं, बस वहाँ कहानी लिमिटेड थी कॉन्सेंट्रेशन निकालने तक। अब कहानी थोड़ी और आगे बढ़ जाएगी, कॉन्सेंट्रेशन निकालने से थोड़ी सी आगे चली जाएगी, और वो क्या होएगी, वो क्या होएगी, अब पीएच तक बढ़ जाओगे। और पीछे बताई था मोलैरिटी को नॉर्मेलिटी, यहाँ तो निकालेंगे नॉर्मेलिटी डायरेक्ट। और इसका अगर बी केस आ जाए, इसका अगर बी केस आ जाए, अगर नेचर आपके पास डिफरेंट हो, मीन एसिड बेस या बेस एसिड, तो N one V one minus N two V two, N final V final, V final या तो दोनों का सम होएगा या फिर, या फिर, या फिर अपनी तरफ से पानी वानी ऐड करके गिवन होएगा। मुझे तो अच्छी तरह याद आ रहा है, मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था जहाँ वाटर ऐड करा और आराध्या ने गलत आंसर दिया था, क्यों आराध्या? और फिर मैंने उसके अंदर बच्चे को बोला तो तुमने पानी निकालना था, तुमने फाइनल वॉल्यूम निकाल दिया। और एक बात हमेशा ध्यान रखो, ये स्पेशल बात है जो मैं लिखने जा रहा हूँ, जो एन वन वी वन है वो एन टू we to से ऑलवेज ग्रेटर, वो चाहे एसिडिक हो चाहे वो बेसिक हो।
और ये हमारे चेक पॉइंट में था क्या कि सबसे पहले चेक करो एसिड है बेस है, स्ट्रॉन्ग है वीक है, और उसको चेक करने के बाद अगर एसिड है तो पीएच डायरेक्ट, और पीओएच है तो फिर पीओएच, बेस है तो पीओएच डायरेक्ट। अब इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं जी। 200 मिलीलीटर 0.1 एन H2SO4 को मिक्स कर दिया किसके साथ, 300 मिलीलीटर 0.1 एम H3PO3 के साथ। क्लियर? आपको पीएच निकालनी है, आप करोगे या मैं करके दूं, या फिर आप कर लोगे, ऐसा आपको कॉन्फिडेंस है? बोलो भाई। टाइम बारह बज के तीन मिनट हो चुके हैं, कोई हाँ ना में जवाब दे नहीं रहा तो मुझे करना पड़ेगा क्वेश्चन लगता है। ओके,
हो गया सर।
अनुराग जी बोल रहे हैं 12.91, चेक कर लेते हैं जी। ये 200 का पॉइंट एक से मल्टीप्लाई हुआ, ये 20 एम एल इक्विवेलेंट हो गया। ये 300 का पॉइंट दो से मल्टीप्लाई हुआ, ये 60 एम एल इक्विवेलेंट हो गया। ये सॉल्यूशन बेसिक कैसे हो गया, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो मुझे ये लग रही है। क्लियर? ये अब दोनों एसिड एसिड है जुड़ जाएँगे, क्योंकि इस मोलैरिटी को नॉर्मलिटी में तुमने कन्वर्ट कर लिया, इसका एन फैक्टर 2 था, तो 20 प्लस 60 दोनों का सम हुआ 500।
फाइनल नॉर्मेलिटी निकली 80 बाय 500, 8 बाय 50। क्लियर? अब 8 6 जा 48 के आसपास हमारे पास आ जाएगा 0.167 या 1.67 या 16 पॉइंट जो भी होएगा, कुल मिलाकर हमें अब इस वैल्यू का पीएच निकालना है। Minus log of the 1.67 in 10 raised to power minus 1, 1 minus log 1.67, log 2 का वैल्यू 0.3010 था, इसका मान लो 0.25 के आसपास भी होएगा, इट इज 0.75 अप्रोक्स। तुमने इसको बेसिक बना दिया, जो एक घातक बात है। अनुराग सर, आपने एसिडिक सॉल्यूशन को बेसिक कैसे बना दिया? एक सेकंड, पहले अनुराग की बात सुन ले। अनुराग बोलना बेटा। माइनस क्यों? अब दूसरा बच्चा क्या कह रहा था, क्या नहीं होना चाहिए? खुशी जी, ये पहली नॉर्मेलिटी दे रखी है, क्लियर ना? इसीलिए थ्योरी अकेली नहीं बताते, साथ साथ में क्वेश्चन भी बताते हैं कि ये गलतियाँ ना करो। थ्योरी बताएँ तो दो दिन में चैप्टर खत्म हो जाए। थ्योरी के साथ में इस टाइप की प्रॉब्लम्स भी फेस करो। 200 into point one already in the normality term, 300 into point one that is H three P O three जिसका इनफैक्टर 2 है, तो ये वाला पॉइंट वन पक्का 2 में कन्वर्ट होएगा। 200 का पॉइंट वन से मल्टीप्लाई 20, 300 का पॉइंट दो से मल्टीप्लाई 60। अब दोनों एसिड थे अनुराग सर, दोनों जुड़ गए। टोटल का डिवाइड, मान लो टोटल वॉल्यूम क्या था, it is made up to 1 litre, तो क्या करते? हाँ, नीचे 1000 कर देते। कोई है ऐसे महान आदमी जिसका आंसर अप्रोक्सीमेट 0.75, 0.8 ऐसा कुछ आ रहा हो, मेरे, मेरे, मेरे आंसर के आसपास आ रहा हो? कीरत का आंसर ही आ रहा है, चलो अच्छी बात है। मैं पेज चेंज कर रहा हूं भैया अब। 300 millilitre 0.25 M of calcium hydroxide add हुआ 200 millilitre 0.25 M H two S O four में, and volume made up to 2 litre, find pOH of solution at 0 degree centigrade. दसो भी दसो, मैं वेट करूंगा डेढ़ मिनट तक, 90 सेकेंड। ऐसी प्रैक्टिस और कर लेंगे 20 मिनट तक, अगला जो टाइम मिलेगा हमें। P O H is 1। कोई बात नहीं, कर रहे हो भाई?
Yes sir.
देखो अप्रोक्स आइडिया दो क्वेश्चन के बारे में।
मतलब सॉल्यूशन एसिडिक हो चुका है, ठीक है, आपके अकॉर्डिंगली। बारह बज के बारह मिनट हो गए बच्चे। ओ थ्री, अब तो हमारी क्लास खत्म होनी चाहिए, हमारा टॉक टाइम खत्म हो गया। इसको हम करें फिर आ, मैं बताऊँ आपको कितने बजे, चलो जितने बजे भी हो, एक बीस पे क्लास स्टार्ट होनी है वैसे तो, आ, एक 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 पच्चीस पे ना। तो पहले फिजिक्स वाले सर हैं, मैं हूँ, चेक कर लेते हैं, हम मिलते हैं फिर ना, लेट हो गया आज हम। तो मैं वन फोर्टी फाइव पे आ रहा हूँ बच्चे ना, इसको तब इसको तब करते हैं हम लोग, ठीक है।